आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, प्रश्न है पारस्परिक आश्रय होता है। तो दोस्तों हमें बताना है कि पारस्परिक आश्रय किसके बीच में होता है। पहला विकल्प ई कोलाई तथा मनुष्य के बीच, दूसरा है तितलियों तथा फूलों के बीच, तीसरा है जू क्लोरेली और हाइड्रा के बीच, और चौथा है हर्मिट क्रेब और समुद्री एनीमोन के बीच। ठीक है, तो दोस्तों पारस्परिक, ठीक है, क्या होता है, जो पारस्परिक आश्रय होता है इसे सहोपकारिता भी कहा जाता है। ठीक है, क्या कहते हैं, सहोपकारिता भी कहते हैं। ठीक है, और इसमें दो जातियां, ठीक है, दो जीवों के मध्य क्या होता है, सहजीवी संबंध होता है, जिसमें दोनों ही जीव क्या होते हैं, एक दूसरे को लाभान्वित करते हैं। ठीक है, और दोनों ही एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें विकल्पों की तो पहला है ई कोलाई और मनुष्य के बीच। तो दोस्तों ई कोलाई और मनुष्य के बीच जो है कौन सा संबंध होता है, सहभोजिता। ठीक है, क्या होता है, सहभोजिता का संबंध होता है। सहभोजिता में एक को क्या होता है, एक को फायदा और दूसरे, दूसरा जो है अप्रभावित होता है। ठीक है, दूसरा है फूलों तथा तितलियों के बीच। ठीक है, तो दोस्तों तितलियों और फूलों के बीच जो है क्या होता है, पारस्परिक आश्रय होता है। ठीक है, क्या होता है, पारस्परिक आश्रय होता है। देखते हैं कि यह किस प्रकार से होता है। तो दोस्तों तितलियों और जो फूल होते हैं पादपों के, यह एक दूसरे पर आश्रित होते हैं। ठीक है, फूलों को क्या होता है, फूलों को पराग कणों की आवश्यकता होती है। ठीक है, फूलों को किसकी आवश्यकता होती है, पराग कणों की परागण के लिए। और यह पराग कण जो है कौन लाते हैं, कीट लाते हैं, जैसे कि तितली। और इसी तितली को भोजन की आवश्यकता होती है जो कि फूलों के मकरंद से तितलियां प्राप्त करती हैं। ठीक है, तो इनके बीच क्या होता है, सहजीवी संबंध होता है। जू क्लोरेली और हाइड्रा के बीच, जू क्लोरेला हाइड्रा, तो दोस्तों इनके बीच पारस्परिक आश्रय नहीं होता है। और हर्मिट क्रेब और समुद्री एनिमोन के बीच, तो दोस्तों इनके मध्य सहभोजिता का भी, सहभोजिता का संबंध होता है, जिसमें एक को फायदा और दूसरा अप्रभावित होता है। तो सही उत्तर कौन सा होगा यहाँ पर, दूसरा विकल्प। धन्यवाद।
CLASS 6-12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।